Hello everyone, welcome to Abhilasha's cook spot and lifestyle. Friends, आज फिर मैं आप सभी के साथ किचन के कुछ new tips and tricks share करने वाली हूँ। I hope कि आपको इन ट्रिक्स से कुछ हेल्प मिलेगी। वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
Tip number one, जब भी आप कुकिंग करते हैं, चाहे आप Cooker यूज़ करें या पैन यूज़ करें, जब भी हम कुछ मिक्स करते हैं तो हम कलछी से सीधा इस तरीके से ना ठोकें। सीधी ठोकने से जो बॉर्डर होती है उसमें निशान लग जाते हैं, इसलिए हमेशा कलछी को फ्लैट करना चाहिए, पलट करके इस तरीके से ठोकना चाहिए। स्पैचुला है तो देखिए इसलिए फ्लैट होता है वो, और ये जो बॉर्डर बीडिंग होती है यहाँ पर स्क्रैचेस लग जाते हैं। जैसे पैन है तो इस तरीके से आप ठोक देंगे तो सीधा चम्मच से निशान बन जाते हैं, और ये हैबिट होती है तो चाहे आप Cooker इस्तेमाल करें, आपने बहुत से लोगों को चेक किया होगा, मैं कभी भी सीधा चम्मच नहीं ठोकती। ये टिप मैं इसलिए दे रही हूँ क्योंकि बहुत से घरों में Cooker ख़राब हो जाते हैं, वो बॉर्डर से फैल जाता है और स्टीम निकलती है, सीटी नहीं बजती है और बाहर से भाप निकल रही होती है क्योंकि वो फैल जाते हैं Cooker. तो अब यदि आपकी आदत होगी तो चाहे आप Cooker यूज़ करें चाहे पैन यूज़ करें, आप कलछी को हमेशा पलट करके ही ठोकेंगे, क्योंकि एक बार वो ठोक के ही हम लोग को मज़ा आता है। सब्जी चलाई और एक बार कलछी को ठोक दिया, और उसके पास में एक बाउल रखें, जैसे आपने कलछी यूज़ करी तो बगल में उसको रख। टिप नंबर टू, जो लोग induction यूज़ करते हैं तो कई बार जब हमें बंद करना होता है तो मेन स्विच से बंद कर देते हैं, तो मेन स्विच से कभी ना बंद करें, हमेशा नीचे से ऑफ कर दें आप इस तरीके से बटन, और जो भी आपने बर्तन रखा हुआ था उसको नीचे रख दें, तो जो ऊपर ग्लास होता है वो ठंडा हो जाएगा। और जब इसके अंदर जो ब्लोअर चल रहा होता है, जब वो पंखा चलना बंद हो जाए उसके बाद ही मेन स्विच से ऑफ करना चाहिए। कई बार लोग नीचे से बंद किया तो ऊपर से फट से बंद कर देते हैं, ब्लोअर चल रहा होता है, या फिर डायरेक्ट ऊपर से बंद कर देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, आपका induction ख़राब हो जाएगा, इसलिए इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। मेन स्विच से बंद करने के बाद तुरंत जब पंखा बंद हो जाता है उसके अंदर, तो आपने induction में कुछ भी कुकिंग की हुई है, कई बार एक आध छींटे लग जाते हैं, पानी निकलता है या फिर कुछ मसाला गिर गया है, तो आप इस तरीके से किसी भी कपड़े से अच्छे से पोंछ लें, क्योंकि जब आप उसी वक्त पोंछ लेते हैं तो वो निशान साफ़ हो जाते हैं, क्योंकि बाद में इसे तो हम लोग घिस भी नहीं सकते, क्योंकि सारे जो बर्तन रखते हैं वो इस ग्लास के ऊपर ही रखते हैं। इसे खरोचने में भी डर लगता है कि अगर हमने इसे खरोच दिया तो फिर हमारा बर्तन इसमें रख करके चलेगा कि नहीं। तो यदि आप इस तरीके से पोंछ करके कुकिंग के बाद रखते हैं तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी। टिप नंबर थ्री, बहुत से लोग कुकिंग के लिए फ्रिज में अदरक लहसुन का पेस्ट रखते हैं, तो मेरी यही सलाह होगी कि कभी अदरक लहसुन को एक साथ पेस्ट ना बनाएं। आप अदरक को अलग से इस तरीके से या कद्दूकस कर लें, अलग डब्बे में रखें और दूसरे डब्बे में लहसुन छील के रखें। इससे क्या होगा, जब भी आपको किसी भी सब्जी में अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है तो आप अदरक का पेस्ट इस्तेमाल कर लो और लहसुन को आप प्याज के साथ में पीस सकते हैं या फिर फाइन चॉप करके डाल सकते हैं। ताज़े लहसुन को बारीक कट के डालते हैं या इसको ऐसा कुचल कर डालते हैं तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो आप प्याज पीस रहे हैं तो साथ में लहसुन डाल देंगे चार छः तो मिक्सर में पीस जाता है, या उसी समय आप ताज़ा इसको बारीक काट के डाल सकते हैं। वो अदरक लहसुन का एक साथ जो पेस्ट बनाते हैं उसमें स्मेल आ जाती है, तो अलग-अलग दोनों ही चीज़ें रखना चाहिए और अदरक को आप अलग से और भी डाल सकते हैं। टिप नंबर फोर, जो ये ग्लास गैस स्टोव होता है तो इसमें जो स्टोव के ऊपर शीट होती है ग्लास की, वो प्रिंटेड होती है, तो प्रिंट की वजह से आपको निशान दिखते नहीं हैं। लेकिन ये जब भी आप इसमें कुकिंग करते हैं, कुछ भी फ्राई करते हैं या कुछ सब्जी वगैरह छौंकते हैं तो निशान ज़रूर मिलते हैं, तेल के छींटे होते हैं, मसाला गिरता है। तो आप कुकिंग करने के बाद कपड़े से ज़रूर पोंछ लें। जब आप कपड़ा पोंछेंगे तब आप देखेंगे कि कपड़े में तेल के छींटे या आटा सूखा हुआ या मसाले आपको कपड़े में नज़र आएंगे। तो आप इस तरीके की हैबिट ज़रूर बना लें, चाहे नज़र भी ना आए लेकिन आप कपड़ा उसमें घुमा दें। टिप नंबर फाइव, आप डिश वॉशिंग के लिए स्टील के तार बिल्कुल भी ना घिसें, मेरी यही राय है। आप चाहे जेल सोप यूज़ करें या कोई अदर सोप यूज़ करें, तो ये गाला का इस टाइप का जो ब्लैक कलर का स्पॉन्ज आता है आप इसे यूज़ करें, या ग्रीन कलर का जो आता है स्कॉच ब्राइट उसे यूज़ करें। पूरी कोशिश करें कि जो बर्तन धुलते समय आप स्टील के तार ना यूज़ करें, उससे बर्तन बहुत ख़राब हो जाते हैं। उसमें देखिए इतने बारीक हैं इसमें तार, तो इससे बर्तनों में निशान नहीं आते हैं। मुझसे किसी ने पूछा था कमेंट बॉक्स में कि आपके क्लीनिंग वीडियोस में मैंने देखा है तो आप क्या यूज़ करते हैं बर्तन धुलने के लिए, तो मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि मैं ये गाला का स्पॉन्ज यूज़ करती हूँ। टिप नंबर सिक्स, यदि आपका ग्लास गैस स्टोव में जो प्लेट्स लगी होती हैं ये प्लेट्स बाहर नहीं आती हैं, फिक्स्ड हैं, तो हम कितना भी सोचें कि हम इसे खोल करके निकाल लेंगे, इन प्लेट्स को साफ़ कर लेंगे, जब हम ख़रीदते हैं तो हम सोचते हैं स्क्रू खोल लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। प्लेट्स लगी रह जाती हैं और वो बहुत गंदी हो जाती हैं। तो आप उन्हें साफ़ करने के लिए बेकिंग सोडा लें और बेकिंग सोडा में विनेगर मिलाएं और विनेगर के बाद उसमें नमक डालें। विनेगर डालते ही देखिए झाग आता है, तो उसे इस तरीके से घोल लें और नमक मिक्स करने के बाद जो भी आपके बर्नर्स हैं, उनकी जो प्लेट्स हैं, उनमें आप इसे अप्लाई कर दो। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी कर सकते हैं या फिर ऐसे कुछ देर के लिए उसको लगा करके छोड़ दें और फिर जब देखेंगे कि इसमें जो काला पानी निकलना शुरू हो गया है, यानी कि बेकिंग सोडा ने वर्क किया, तो आप उसको ब्रश से घिस देंगे। तो इस तरीके से पहले इसे अच्छे से चम्मच से डाल डाल के अप्लाई कर लो आप प्लेट्स में और फिर उसको इस तरीके से घिसते जाओ। जितनी बार तक वो पूरा साफ़ नहीं हो जाए तो बार बार आप इस तरीके से लगाओ उसे और उसे साफ़ कर लो। और उसके बाद विम जेल या कोई भी सोप लगा करके आप उसे इस तरीके से नॉर्मल स्क्रब से घिस देंगे। तो आपकी प्लेट्स में स्क्रैचेस भी नहीं पड़ते हैं कि आपने तार से घिसा और इस तरीके से पूरा प्लेट साफ़ हो जाती है। इवन आप गैस स्टोव का जो ग्लास है उसे भी इस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। तो जो गंदगी नज़र भी नहीं आ रही है वो भी पूरी इसमें साफ़ हो जाती है। फिर ये देखिए आपका गैस स्टोव एकदम क्लीन और चमकदार हो जाता है और प्लेट से जले हुए सारे निशान गायब हो जाते हैं। तो बेकिंग सोडा से इस गैस की प्लेट्स को ज़रूर साफ़ करें। नंबर सेवन, विंटर सीज़न में हर घर में पराठे बहुत बनते हैं। तो पराठे आप घी से बनाएं या तेल से बनाएं, तवे पे काली सी परत जम जाती है। तो यदि आप ईंट से घिसते हैं तो आपने अक्सर देखा है घिसने की वजह से तवा हल्का हो जाता है, पतला हो जाता है, बीच में से एकदम से हल्का, और मोटा तवा अच्छा होता है। तो आप क्या करें, तवे को गरम करने रखें, उसमें थोड़ा पानी डालें और आधा नींबू लें और आधे नींबू का रस निचोड़ दें और इस तरीके से गरम तवे को पूरे नींबू से फैला दें और फिर नाइफ़ की हेल्प से इस तरीके से उसको गरम में ही खरोंच लेंगे। तो जितनी भी काली परत जमी है फ्रेंड्स पूरी ऐसे बाहर आ जाती है और ईंट से घिसने से आपका तवा पतला हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम इससे नहीं होती है। तो आप हफ्ते में एक बार ही सही आप इस तरीके से नींबू से तवे को साफ़ कर लें और रेगुलर सफाई के लिए आप कोई भी साबुन से घिस के साफ़ कर सकते हैं और इस तरीके से आप वीकली साफ़ कर लेंगे तो आपका तवा एकदम क्लीन हो जाएगा और कितनी भी उसमें कालिक जमी हो, गरम पानी और नींबू से ये तवा पूरा साफ हो जाता है और गरम में ही इस तरीके से घिसते जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आधे नींबू से पूरा तवा आप हर हफ्ते चमका सकते हैं। आप चाहें तो पुराने नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार फ्रिज में ऐसे सड़ से जाते नींबू, उनसे भी आप ये काम कर सकते हैं। लेकिन तवा साफ़ करने के लिए ईंट से अच्छा है कि इस तरीके से गर्म पानी करके नींबू के हेल्प से साफ़ कर लें, पूरा तवा साफ़ हो जाता है। और फिर उसके बाद आप उसे घिस देंगे, जैसे भी साबुन से घिसते हैं, और पानी से धुल करके उसको कपड़े से अच्छे तरीके से रगड़ करके पोंछ लें ताकि नींबू की एसिड निकल जाए और तवा एकदम सफ़ेद चमकदार हो जाए।
टिप नंबर एट,
इस तरीके के छोटे छोटे साइज़ के डस्टबिन आते हैं। तो ये डस्टबिन बहुत काम की चीज़ है, बच्चों की स्टडी टेबल पे रख सकते हैं। बच्चे बहुत सारा कचरा जमा करते हैं, फिर वो टेबल के पास रख देते हैं या फर्श पर फेंक देते हैं, अपनी ड्रॉर में डाल देते हैं उनके शार्पनर्स वगैरह या कुछ भी उनका स्टडी का। तो आप इस तरीके का डस्टबिन रखेंगे तो बहुत काम की चीज़ होती है। और ऐसे डस्टबिन आप ड्रेसिंग टेबल के पास भी रख सकते हैं, जिसमें बाल वगैरह डाल सकते हैं कंघी करते वक्त या कुछ भी आपको ऐसा डालना है। तो इसके लिए क्या करें, आप एक पॉलीथिन छोटा सा लें, प्लास्टिक बैग, और उसको इस तरीके से अंदर डाल देंगे। तो क्योंकि इसमें सारे कचरे ड्राई ही होते हैं, स्टडी टेबल पर हो या फिर ड्रेसिंग टेबल के पास हो, तो ज़रूरी नहीं कि आप रोज़ ही कचरा फेंकें। तो इस तरीके से यहाँ पर ऐसा पुश करते हैं तो आप कचरा डाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो छोटा-छोटा कचरा उस जगह पर जमा होता रहता है बॉक्स में ही एक साथ, कोई भी ज़मीन पर फेंकता नहीं है। और उसके बाद जब आपको लगे हफ्ते बाद, हफ्ते में या जब आपको महसूस हो कि आपको कचरा फेंकना है, तो इस तरीके से खोल करके प्लास्टिक आप इसको बड़े डस्टबिन में डाल देंगे। तो इससे क्या होता है, रूम गंदे नहीं होते हैं, क्योंकि बच्चे हमेशा कचरा उसी जगह पर फेंक देते हैं और आपके ड्रेसिंग टेबल के पास।